हेलो फ्रेंड्स, आज हम shneel ke suit में कटिंग करना सीखेंगे। तो इसको सीखने के लिए आप मेरी वीडियो में एंड तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो ये देखिए शनील का सूट है, ठीक है। इसमें मैं आपको सिर्फ कटिंग करना ही बताऊंगी और इसमें थोड़ी सी आपको टिप्स भी दूंगी कि ये सूट मतलब कैसे इसको कटिंग करना है और इसका शेड क्यों बदल जाता है, क्या कारण होते हैं इसका शेड बदल जाता है। तो ये सब आप इस वीडियो में सीखेंगे। तो सबसे पहले आप कपड़ा देख लें। तो इसका जो अर्ज है, जिसको वर भी बोलते हैं, ये डेढ़ मीटर से भी ज़्यादा है, ठीक है। मतलब चौंसठ इंच इसका अर्ज है, मतलब जिसको घेरा बोलते हैं। और इसकी जो लंबाई है वो हमारी है पौने तीन इंच, तीन मीटर, ठीक है। तो ये देखिए पौने तीन मीटर इसकी लंबाई है, ठीक है। तो यहाँ से हमने ये जो शर्ट है जिसमें ये वर्क किया हुआ है, सबसे पहले हम शर्ट की कटिंग करेंगे। तो इसको हम अलग करेंगे शर्ट को। तो ये पीस आपने कहाँ कहाँ से कट करने हैं ये सब कुछ आपको इसी वीडियो में देखने को मिलेगा। सिर्फ इसमें मैं आपको कटिंग ही बताऊंगी। तो सबसे पहले आपने शर्ट का इस तरीके से सेंटर बना लेना है, ठीक है। और इस चीज़ का आपने ख़ास ध्यान रखना है, ये जो नेक बना हुआ है इसका आपने ख़ास ध्यान रखना है कि ये दोनों बराबर साइड मतलब एक जैसी ही होनी चाहिए। तो ये कपड़ा मैंने सेट कर लिया है, ये देखिए। और ये जो नेक है इसको बराबर से मैंने सेट कर लिया है और इसी तरीके से आपने भी इसको सेट कर लेना है और सारे पार्ट्स आपको कट करके बताऊंगी। तो ये देखिए गले, गले की जो लेंथ है वो है सात इंच की, ठीक है। अगर आप बड़ा रखना चाहते हैं तो थोड़ा सा ऊपर प्लेन कपड़ा ले लें। और आर्म होल आपने ले, मैंने लिया है इसमें सात इंच, ठीक है। जो चेस्ट ली है मैंने दस इंच ली है और तीरे के ऊपर से मैंने जो कमर का निशान लगाया है साढ़े चौदह इंच पे लगाया है और कमर जो ली है मैंने सोलह इंच की ली है, ठीक है। और ऊपर से फिर से हम हिप का निशान लगाएंगे बाईस इंच पे। तो इस तरीके से मैंने हिप ली है मैंने साढ़े दस मतलब इक्कीस इंच हिप ली है। तो इसको इस तरीके से मिला देंगे और जो घेरा लिया है वो भी मैंने इक्कीस इंच का ही लेना है, ठीक है। तो इस तरीके से ये देखिए मैंने मार्किंग कर दी है शर्ट की। तो ये मैंने घेरा भी ले लिया और जो एक्स्ट्रा कपड़ा मैंने रखना है एक इंच मैंने कपड़ा रखा है फोल्ड करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ से भी मैंने इस तरीके से निशान लगा दिया। अब जब जो मतलब फ्रंट वाले आर्म होल की हमने कटिंग करनी है वो मैंने पौने छः इंच पे करी है, ठीक है। तो इस तरीके से आधा इंच अंदर की तरफ लेते हुए इस तरीके से जो हमारा फ्रंट साइड का आर्म होल है वहाँ से हम इस तरीके से निशान लगा देंगे। तो ये मार्किंग हो चुकी है। अब इसकी हम कटिंग करेंगे।
तो ये देखिए कटिंग भी मैंने कर दी है। जो आधा इंच जो तीरे से हमने डाउन कटिंग करनी है, ठीक है, इस तरीके से। तो ये देखिए अच्छे से कटिंग मैंने इसकी कर दी है। अब इसमें जो नीडल लगती है वो भी आपने बदलनी है, क्योंकि काफ़ी कंप्लेंट आ रही है कि शनील वाला कपड़ा सिलते समय फट जाता है, कट जाता है, ठीक है। तो इसमें आप नीडल ज़रूर बदल लें। इसको सिलने के लिए आप चौदह इंच की या सोलह इंच की नीडल लगा सकते हैं। अठारह इंच की मत लगाइएगा क्योंकि कपड़ा कट जाएगा, ठीक है। तो अब हमने फ्रंट साइड निकाल दी है, अब हमने बैक साइड भी निकालनी है। इस तरीके से मैंने कपड़ा सेट कर दिया है, ठीक है। बैक साइड अच्छे से मैंने सेट कर लिया है क्योंकि इसको सेट करना भी बहुत मतलब काफ़ी मुश्किल है, पर इसको जब तक अच्छे से सेट ना कर लें तब तक आप इसकी कटिंग नहीं करेंगे क्योंकि इसमें झोल वगैरह भी आ जाते हैं, ठीक है। तो इसको अच्छे से आपने सेट कर लेना है और कपड़े में जो कान है वो भी निकाल लेनी है क्योंकि ये कपड़ा काफ़ी मुश्किल से सिलता है, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने इसको अच्छे से सेट कर लिया है और जो इसमें कपड़े में झोल वगैरह है वो भी मैंने निकाल दी है और फ्रंट साइड को मैंने बैक साइड के ऊपर रखा है और इसको ऐसे ऊपर रखते हुए अब इसकी भी कटिंग कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से ये देखिए बैक साइड की भी कटिंग मैंने कर दी है, ठीक है। तो ये देखिए बैक साइड की भी कटिंग हो गई है। अब जो साइड में कपड़ा बचा है, ठीक है, उसकी हमने बेल्ट निकाल लेंगे। जैसे आपने पजामी बनानी है तो उसकी बेल्ट लग जाएगी, ठीक है। तो अगर सलवार बनानी है तो भी वो बेल्ट के काम में आ जाएगा। तो ये देखिए ये जो कपड़ा है ऐसे मतलब इसको सबसे पहले हम सीधा कर लेंगे कपड़ा। तो हमारी शर्ट निकल चुकी है, ठीक है। अब हमने या तो आप प्लाजो कटिंग कर लें, इसमें मैं आपको पजामे की कटिंग करना बताऊंगी, ठीक है। जो मेरे कस्टमर हैं उन्होंने पजामी कही है मुझे कि पजामी बनानी है, तो इसमें मैं पजामी की कटिंग करूंगी। तो ये जो साइड से कपड़ा निकला है, शर्ट के साइड से निकला है, इसकी मैं बेल्ट बनाऊंगी, ठीक है। तो इसको अभी हम साइड में रख देते हैं। अब हमने जो पजामी है उसकी कटिंग करनी है, तो इसको कपड़े को भी मैं अच्छे से सेट कर लूँगी। और एक बात का और ध्यान रखना है, जैसे कपड़े में शेड बदल जाता है, ठीक है, अगर हम उल्टा सीधा कट कर दें और उसको स्टिच कर दें तो शेड बदल जाता है। तो इसमें आपने क्या करना है, आपका शेड नहीं बदलेगा। और पहले आप कपड़े में इस तरीके से हाथ फेर के देख लें कि आप अगर दरदरा लग रहा है तो आप उसकी डायरेक्शन उसी तरफ रखें, ठीक है। जैसे मैंने शर्ट की देखी, ऐसे मैंने किया, ये प्लेन ऐसे लग रहा है और ऊपर की तरफ मैं हाथ फेर रही हूँ तो थोड़ा सा दरदरा लग रहा है, ठीक है। तो जैसे आप आपकी जो शर्ट की डायरेक्शन है, अगर आप इस तरीके से हाथ लगाकर देख लेंगे तो उसी तरीके से आपने जो बॉटम कट करनी है, ठीक है, पजामी कट करनी है, तो उसकी डायरेक्शन भी उसी तरफ जानी चाहिए। जब आप इस तरीके से हाथ लगाएं तो दरदरापन ऊपर की तरफ जाना चाहिए, ठीक है। और प्लेन, जो प्लेन वाला ऐसे हम हाथ लगाते हैं तो वो नीचे की तरफ आनी चाहिए। तो इस तरीके से देखिए पजामी की जो कपड़ा है मैंने सेट कर लिया है, ठीक है। ये दो फोल्ड है, अब इसको मैं फोर फोल्ड कर लूँगी। तो इस तरीके से मैंने इसको फोर फोल्ड कर लिया। अब इसकी हम लेंथ लेंगे, तो लेंथ मेरी पजामी की है वो है अठतीस इंच की, ठीक है। तो जुड़ा जुड़ी वाली साइड मैंने अपनी तरफ रखी है और खुला वाला हिस्सा मैंने बाहर की तरफ रखा है। तो इसकी जो लेंथ मैंने लेनी है वो मैंने लेनी है अठतीस इंच की, ठीक है। अठतीस इंच में मैंने आठ इंच की बेल्ट निकाल दी। अब मैं यहाँ पे लूँगी मार्जिन बीच में ऐड करके चौंतीस इंच, और चौंतीस इंच में मैंने पाँच छः इंच और ज़्यादा लेना है क्योंकि हमारी जो चोने हैं पजामी में, मतलब चूड़ियाँ हैं, वो पड़ जाएं। तो टोटल कपड़ा मैंने इसमें फोर्टी इंच लिया है, ठीक है। अगर आपके पास ज़्यादा कपड़ा है लेंथ में तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, ठीक है। तो बेल्ट निकाल के मैंने टोटल कपड़ा मैंने फोर्टी, फोर्टी इंच लिया है, ठीक है। बेल्ट मेरी पहले से ही निकली हुई थी। अब यहाँ से मैंने साढ़े चार इंच बॉटम रखना है, जो मोरी है हमारी पजामी की वो साढ़े चार इंच ली है। और यहाँ से ये देखिए लेंथ मेरी है चौंतीस इंच की, ठीक है। और इतने हिस्से में मैं इसमें चूड़ियाँ पड़ेंगी, ठीक है। पाँच छः इंच कपड़ा है उसमें चूड़ियाँ पड़ेंगी। अगर आपके पास ज़्यादा कपड़ा होता तो आप ज़्यादा भी ले सकते थे, ठीक है। लेकिन कपड़े के हिसाब से मैंने छः सात इंच ही लिया है चूड़ी डालने के लिए। तो जो आसन लिया है वो मैंने नौ इंच का लिया है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने इसकी, इसकी जो शेप है वो दे देनी है पजामे की। तो इसमें क्या होता है, इस तरीके से कटिंग करने में जो कपड़े में शेड आ जाता है ना, जैसे हम पहनते हैं तो डबल शेड का कपड़ा दिखता है शनील वाले सूट में, तो इसमें नहीं दिखेगा। इस तरीके से आप कटिंग करेंगे, ठीक है। तो ये देखिए कटिंग मैंने कर दी है पजामे की। तो ये जो साइड से कपड़ा है ये भी हमारा, अगर हमारे पास बेल्ट के लिए कपड़ा नहीं निकलता ऊपर वाली साइड से जो हमने शर्ट से निकाला था, तो ये वाले कपड़े को हम बेल्ट में यूज़ कर सकते थे। लेकिन हमारी बेल्ट निकली हुई है तो ये कपड़ा आप गले में लगा लें, कहीं भी लगा लें, ठीक है। ये मतलब कपड़ा बच गया है हमारा, मतलब वेस्ट है। तो ये देखिए पजामे की कटिंग हो गई है। अब ये जो बेल्ट है इसकी भी आप कटिंग कर लें, ठीक है।
तो वैसे कटिंग तो हुई पड़ी है, लेकिन आप थोड़ा सा ये कपड़ा जो एक्स्ट्रा है इसको कट कर लें। आठ इंच की बेल्ट मैंने निकाली है और इसकी लंबाई जो है वो है तेईस इंच की, ठीक है। पीछे वाली साइड से जुड़ा हुआ है कपड़ा और आगे वाली साइड से खुला हुआ है, तो तेईस इंच बेल्ट है इसकी। और इसको हम थोड़ा थोड़ा स्टिच करेंगे तो हमारी साढ़े बाईस इंच की बेल्ट तैयार हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से मतलब साढ़े इक्कीस इंच की बेल्ट तैयार हो जाएगी। तो इस तरीके से पजामे की भी कटिंग हो गई, बेल्ट की भी कटिंग हो गई। अब हमने कटिंग करनी है बाजू की। तो ये कपड़ा मेरे पास बचा है बाजू के लिए और बाजू का भी सेम वही हमने देखना है कि इसकी जो डायरेक्शन है वो किधर को है, ठीक है। ऐसे आप हाथ लगा करके देख लें। तो अगर आप ऐसे नहीं करेंगे तो आपका जो बाजू का शेड है वो ख़राब हो जाएगा, ठीक है। एक एक जैसा शेड नहीं लगेगा, अलग शेड लगेगा। आपने देखा भी होगा शनील के सूटों में कई लेडीज़ पहनती हैं और जो सलवार पहनती हैं पीछे से शेड अलग लगता है और कई बार फ्रंट वाली साइड का जो कमीज़ का शेड होता है वो अलग होता है और बैक वाली साइड का अलग होता है। तो अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो शेड का कभी भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो बाजू की कटिंग है वो भी मैंने कर ली है। आर्म होल मैंने लिया है साढ़े आठ इंच और जो मोरी ली है वो मैंने ली है पाँच इंच की और इस तरीके से मैंने इसकी कटिंग कर दी है बाजू की भी, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा मोटा सा हो रहा है कपड़ा, इसलिए थोड़ी सी कैंची अड़ रही है, ठीक है। तो इस तरीके से ये देखिए बाजू की भी कटिंग हो गई है। तो ये सारे पार्ट्स मैंने कट कर दिए हैं, ठीक है। तो ये देखिए बाजू भी कट चुकी है और ये वाला जो कपड़ा बचा है, आप अगर बाजू बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप जोड़ लगा सकते हैं, ठीक है। इस कपड़े से आप बाजू को लंबा कर सकते हैं ऐसे जोड़ लगा करके। तो ये सारी कटिंग हो गई है। तो ये शर्ट की कटिंग है, ये बाजू है और ये पजामी है और ये बेल्ट है। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।